नमस्कार बच्चों, इस वीडियो लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे क्लास टेंथ के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। और जो ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होने वाले हैं ये carbon and its compound chapter के होंगे और मेनली हम लोग ने एस चाँद बुक से क्वेश्चंस को लिया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, बिना टाइम वेस्ट किए। फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है Buckminster fullerene is an allotropic form of element dash. तो देखिए जो बकमिनिस्टर फुलरीन है वो किसका एक एलोट्रोप है ये आपको यहाँ पर बताना है। तो फर्स्ट ऑप्शन दिया है फॉस्फोरस, गलत है, फ्लोरीन भी गलत है, इसका सही आंसर है Carbon. तो Carbon के मेनली आप जानते होंगे तीन एलोट्रोप होते हैं, क्या क्या होता है, तो ग्रेफाइट होता है, ठीक है, ग्रेफाइट पहला होता है, दूसरा होता है डायमंड, और तीसरा आपको बता ही दिया गया है, तीसरा आपके पास है बकमिनिस्टर फुलरीन। इसमें याद रखिएगा 60 Carbon एटम होते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। क्वेश्चन नंबर सेकंड है। सेकंड में कहा गया out of the following pair of compounds the unsaturated compounds. अब देखिए अनसैचुरेटेड होते क्या है, तो अनसैचुरेटेड कंपाउंड वो होते हैं जिनमें डबल बॉन्ड होगा, ठीक है, डबल बॉन्डेड होंगे Carbon Carbon या ट्रिपल बॉन्डेड होंगे, ठीक है। तो डबल बॉन्डेड मतलब वो होते हैं जिनको एल्कीन्स कहा जाता है, मेनली ये एल्कीन्स होते हैं और ये क्या होते हैं, एल्काइंस होते हैं, ठीक है। तो एल्कीन्स और एल्काइन जो है ये आपके अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होते हैं। अब एल्कीन्स का जो जनरल फॉर्मूला होता है ये होता है C N H two N, alkynes का होता है C N H two N minus two, ठीक है। यहाँ पर देखिए C N H two N plus two के हिसाब से आ रहा है तो ये तो गलत हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि दोनों सेम एक ही तरीके के होने चाहिए, तो ये भी गलत है, ठीक है। ये तो देखेंगे तो ये हो जाएगा एल्काइन, ठीक है, ये एल्काइन हो जाएगा और पहला जो है ये एल्केन हो जाएगा, तो ये ऑप्शन गलत हो गया क्योंकि इसमें एल्केन आ गया, ठीक है। आपको बताया था एल्केन का जो जनरल फॉर्मूला होता है एल्केन का, ये होता है C N H two N plus two होता है, और ये जो एल्केन है ये सैचुरेटेड होता है। कैसा होता है ये, सैचुरेटेड होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट पे आते हैं, देखिए पहला ऑप्शन गलत हो गया। नेक्स्ट में देखिए C N H two N का फॉर्म बन रहा है और ये C N H two N plus two का फॉर्म बन रहा है, तो ये भी गलत हो जाएगा क्योंकि ये वाला इसमें एल्कीन है। <clears throat> नेक्स्ट पे आते हैं, इसमें ये आप देख सकते हैं C N H two N minus two का फॉर्म बन रहा है, तो ये एल्काइन है, ठीक है, सी में जो ये है एल्काइन है भी, ठीक है, एल्काइन हो जाएगा। और ये जो है ये फिर से एल्केन है, तो ये क्योंकि नहीं ये एल्कीन है क्योंकि C N H two N का फॉर्म बन रहा है, तो यहाँ पर सी ऑप्शन सही हो जाएगा क्योंकि दोनों ही क्या है, अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है। ये तो बिल्कुल ही गलत है, तो कुछ है ही नहीं। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड देखेंगे। थर्ड में कहा गया number of covalent bond present in pentane. तो पेंटेन का पहले स्ट्रक्चर बना लीजिए, तो Carbon Carbon कितने होंगे, पेंट का मतलब होता है फाइव, तो कितने Carbon होंगे, पाँच, एक दो तीन चार और पाँच। और क्योंकि एन है, एन का मतलब होता है सिंगल बॉन्ड, क्या होता है, केवल कौन सी बॉन्ड होगी, सिंगल बॉन्ड होगी Carbon Carbon के बीच में, तो सारी सिंगल बॉन्ड कर दी। अब देखिए हर Carbon पे कितनी बॉन्ड्स होनी चाहिए, चार, तो एक पहले से इस Carbon पे आप देख सकते हैं, तो एक दो तीन और लगा दी। यहाँ पे देखिए दो है इस Carbon पे तो दो और लगा दी। यहाँ पर आप देखेंगे दो है तो दो और लगा दी। यहाँ पर भी दो है, दो और लगा दी। यहाँ पर एक है इस Carbon पे तो एक दो तीन, और सब पे क्या कर दीजिए, हाइड्रोजन कर दीजिए, ठीक है। तो सब पे जब हमने हाइड्रोजन कर दिया तो जितनी बॉन्ड्स बनी है, ठीक है, जितनी बॉन्ड्स बनी है उन बॉन्ड्स को गिन के बताना है कि कितनी बॉन्ड्स यहाँ पर बनी हुई हैं। ठीक है, तो बॉन्ड्स आप गिन सकते हैं, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह और सोलह। कितनी बॉन्ड होंगी? सोलह बॉन्ड होंगी। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखेंगे, the property of self combination. देखिए सेल्फ लिंकिंग प्रॉपर्टी या सेल्फ कॉम्बिनेशन प्रॉपर्टी जो होती है एटम्स की, ठीक है, सेम एलिमेंट में जैसे Carbon जो है वो Carbon के साथ ज्वाइन होता चला जाता है, तो इस प्रॉपर्टी को क्या कहा जाता है? कैटिनेशन कहा जाता है। ठीक है, तो इसमें डी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में देखते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन कह रहा है a cyclic hydrocarbon having carbon carbon single bond as well as carbon carbon double bonds in a molecule is. तो देखिए ये जो Carbon Carbon सिंगल बॉन्ड है और Carbon Carbon के बीच में डबल बॉन्ड भी है और साइक्लिक कंपाउंड है, याद रखिएगा साइक्लिक कंपाउंड है, तो ये कौन सा होता है? तो ये बेंजीन है। बेंजीन के बारे में यहाँ पर बात हो रही है। ठीक है, बेंजीन का फॉर्मूला होता है सी सिक्स एच सिक्स और इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके का बनेगा, हेक्सागोनल स्ट्रक्चर होता है, याद रखिएगा। ठीक है, अल्टरनेट डबल बॉन्ड्स होती है, जैसे यहाँ एक डबल बॉन्ड हो गई तो दूसरा सिंगल होगा, तीसरा डबल होगा, फिर यहाँ पर एक यहाँ डबल होगा। तो ये आपका हो जाएगा क्या, अब देखिए सब में एक एच भी लगा दीजिए, तो सब में एच भी हमने लगा दिया, तो ये स्ट्रक्चर किसका हो गया? तो ये स्ट्रक्चर हो गया हमारा किसका, बेंजीन का स्ट्रक्चर हो गया। तो बेंजीन में आप देख सकते हैं, तो इसका फॉर्मूला क्या है, सी सिक्स एच सिक्स है। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखेंगे। फिफ्थ में कहा गया the hydrocarbon two methyl butane. अब देखिए टू मिथाइल ब्यूटेन का पहले स्ट्रक्चर बना लीजिए, तो एक दो तीन और चार, ये ब्यूटेन हो गया। अब दो दूसरे, ये जो पहला है, दूसरा Carbon है, तीसरा Carbon है, चौथा Carbon है। सेकंड Carbon पे आप देख सकते हैं मिथाइल है, तो मिथाइल आपको पता होगा सी एच थ्री ग्रुप होता है, यहाँ आपने सी एच थ्री लगा दिया। अब ये किसका आइसोमर है, तो आइसोमर में आप देख लीजिए कितने Carbon हैं, तो यहाँ पर एक Carbon, दो Carbon, तीन Carbon, चार Carbon और पांच Carbon. इसका मतलब ये किसका आइसोमर है, तो पेंटेन का आइसोमर है। किसका, पेंटेन का। तो नॉर्मल पेंटेन, यही आपका ऑप्शन सही हो जाए, क्योंकि नॉर्मल ब्यूटेन में चार Carbon होंगे, इसमें तीन होंगे, इसमें भी चार होंगे, तो ये सब गलत है, इसमें ए ऑप्शन जो है वो सही है। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है और ट्रिपल बॉन्ड है, तो ट्रिपल बॉन्ड है इसका मतलब क्या है, तो ट्रिपल बॉन्ड से हमको ये पता चल जाएगा कि ये क्या है, एल्काइन है। पहली चीज तो ये पता चल गई कि एल्काइन है। अब एल्काइन का जनरल फॉर्मूला क्या होता है, तो ये होता है C N H two N minus two होता है। ठीक है, ये जनरल फॉर्मूला होता है एल्काइन का। अब इसे पचास हाइड्रोजन दिए गए हैं, इसका मतलब ये जो वैल्यू दी गई है टू एन माइनस टू की फिफ्टी दी गई है, तो आप क्या करिए टू एन माइनस टू को फिफ्टी कर दीजिए। पूछा क्या गया है कि Carbon एटम मतलब एन की वैल्यू आपसे पूछी गई है, तो टू एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, फिफ्टी टू हो जाएगी, तो एन क्या हो जाएगा, ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा। तो इस तरीके से आप लोग इसको कर सकते हैं, तो इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट्थ पे आते हैं। एट्थ क्वेश्चन में कहा गया है एल्काइन है सेवेंटी फाइव Carbon एटम। तो देखिए एल्काइन की बात हो रही है, फिर से जनरल फॉर्मूला लिख लीजिए पहले, तो C N H two N minus two, ये जनरल फॉर्मूला हो गया। अब इसमें Carbon एटम आपको दी गई, मतलब एन की वैल्यू आपको दी गई है कि एन कितना है, 75 है, ठीक है। पूछा क्या गया, हाइड्रो, हाइड्रोजन एटम कितने होंगे, तो देखिए यहाँ पे ये वाली वैल्यू आपको चाहिए, तो क्या करिए two into seventy five minus two कर दीजिए, सेवेंटी फाइव टू जा वन वन फिफ्टी हो जाएगा, one fifty one forty eight answer आ जाएगा इसका, ठीक है। तो हाइड्रोजन एटम कितने, वन फोर्टी एट है, तो इसमें बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, diamond tooth saw is used for cutting. तो देखिए जो डायमंड होता है, डायमंड आपको पता होगा स्ट्रॉन्गेस्ट या ये कह सकते हैं हार्डेस्ट, हार्डेस्ट सब्सटेंस है जो आज तक हम लोग को पता चल पाया, तो हार्डेस्ट सब्सटेंस क्या है, डायमंड है। अब डायमंड के जो ब्लेड्स होती हैं, डायमंड के जो टूथ बनाए जाते हैं, टूथ का जो सॉ बनाया जाता है, उससे किस चीज़ को कट किया जाता है, मेनली पहाड़ की कटिंग करने के लिए उसको यूज़ किया जाता है, तो मार्बल स्लैब्स को कट करने के लिए यूज़ करेंगे। आप लोगों ने देखा होगा जो संगमरमर जो हम लोग फर्श में मार्बल लगवाते हैं, तो उसकी जो कटिंग होती है वो डायमंड के ही ब्लेड से होती है, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं the organic compound prepared by Wohler. तो देखिए वोहलर ने जो ऑर्गेनिक कंपाउंड प्रिपेयर किया था, ठीक है, तो एक आ, मतलब और इनऑर्गेनिक कंपाउंड जो अमोनियम साइनेट था उससे प्रिपेयर किया था, और ये पहला ऑर्गेनिक कंपाउंड था जो प्रिपेयर किया गया था लैब में, तो उसका नाम क्या है, तो उसका नाम है यूरिया, ठीक है। तो इसमें बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ में देखते हैं, इलेवेंथ में क्या कहा गया, one of the following is not an allotrope of carbon. अब आपको बताना है इनमें से एलोट्रोप Carbon का कौन सा नहीं है, तो डायमंड है, ग्रेफाइट है, बकमिनिस्टर फुलरीन है, क्या नहीं है, तो क्यूमीन नहीं है, ठीक है। अच्छा ये दो बातें और याद रखिएगा, ग्रेफाइट में हर एक Carbon जो है वो तीन Carbon से अटैच्ड होता है, और डायमंड में हर एक Carbon जो है ये चार Carbon से अटैच्ड होता है, ठीक है। और बकमिनिस्टर फुलरीन में total number of carbon atoms कितने होते हैं, तो सिक्सटी होते हैं। ये भी चीजें ऐसी हैं जो आपसे पूछी जा सकती है एग्जाम में। नेक्स्ट पे आते हैं, ट्वेल्थ क्वेश्चन में कहा गया the number of carbon atoms in organic compound name as two comma two dimethyl propane. तो देखिए पहले इसका डायग्राम बना लीजिए, मतलब स्ट्रक्चर बना लीजिए, एक दो तीन प्रोपेन हो गया, ये आपका फर्स्ट Carbon, सेकंड Carbon और ये थर्ड Carbon. अब सेकंड Carbon पे आप देख सकते हैं टू कॉमा टू डाईमिथाइल है, डाईमिथाइल मतलब दो मिथाइल, तो एक मिथाइल ऊपर लगाया और दूसरा मिथाइल नीचे लगाया, ठीक है। और बाकी सब पे क्या लगा दिया, जो जगह बची वहां पर हाइड्रोजन लगा दिया, ठीक है। तो ये आपका हाइड्रोजन, इसी तरीके से यहाँ पे भी हाइड्रोजन आ जाएगा, तो इधर भी हमने क्या कर दिया, हाइड्रोजन लगा दिया। अब देखिए क्या कहा गया है कि Carbon एटम्स कितने हैं, तो एक दो तीन और चार और ये पांच, टोटल कितने Carbon एटम हो गए पांच, क्योंकि Carbon एटम्स ही पूछा गया था। और इस तरीके से मान लीजिए हाइड्रोजन एटम्स आपसे इसी क्वेश्चन में पूछ लेते हैं कि बताइए हाइड्रोजन एटम्स कितने हैं, तो वो भी आप आसानी से देख के बता सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे आते हैं। थर्टीन कह रहा है the pair of element which exhibit the property of catenation. तो देखिए कैटिनेशन की प्रॉपर्टी किसमें किसमें होती है, तो सोडियम में नहीं होती है, क्लोरीन में भी नहीं होती है, कार सोडियम फिर से आ गया तो सिलिकॉन और Carbon सही हो जाएगा। याद रखिएगा आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, जो सबसे बड़ी एलिजिबिलिटी इसकी ये होती है, आउटर मोस्ट शेल में चार इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, वो सिलिकॉन में भी होते हैं, Carbon में भी होते हैं, ठीक है। बस इन्हीं दोनों में होगा, बाकी किसी में नहीं हो पाता है, क्योंकि जो साइज होना चाहिए वो भी बहुत छोटा होना चाहिए। सिलिकॉन तक तो चलिए चल जाता है, इसके बाद जो एलिमेंट्स होते हैं उनका साइज बड़ा हो जाता है, जिसकी वजह से कैटिनेशन उसमें नहीं हो पाता है, ठीक है। तो Carbon में अगर देखें कैटिनेशन होता है, सिलिकॉन में भी होता है, अगर पूछा है दोनों में सबसे तेज ज्यादा किसमें होता है तो Carbon में होता है।
नेक्स्ट पे आते हैं, फोर्टीन क्वेश्चन में कहा गया सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। देखिए सैचुरेटेड बोला गया तो सैचुरेटेड आपको समझ जाना है कौन सा होता है, एल्केन होता है। तो एल्केन की बात हो रही है यहाँ पर, तो एल्केन 50 हाइड्रोजन एटम इसमें दिए गए हैं। एल्केन का जनरल फॉर्मूला क्या होता है, C N H two N plus two होता है, ठीक है। अब हाइड्रोजन कितने, मतलब टू एन प्लस टू की वैल्यू दी गई है और कितनी दी गई, टू एन प्लस टू की वैल्यू फिफ्टी दी गई है, ठीक है। यहाँ से आप एन निकाल लीजिए, एन कितना हो जाएगा, तो पहले इसको भेजेंगे उधर, तो फोर्टी एट अपॉन टू मतलब ट्वेंटी फोर। तो यही पूछा गया था कि Carbon एटम कितने होंगे, तो ट्वेंटी फोर हो जाएंगे, तो twenty four will be the correct answer, that is option number B. Next पे आते हैं, फिफ्टींथ क्वेश्चन देखिए कह रहा है hydrocarbon having one double bond. अब देखिए वन डबल बॉन्ड है, इसका मतलब ये क्या है, तो एल्कीन है। क्या है ये, एल्कीन है। अब एल्कीन में कितने Carbon एटम, पहले इसका जनरल फॉर्मूला लिख लीजिए, तो जनरल फॉर्मूला होता है C N H two N. अब आपको Carbon एटम दिए हैं सौ, इसका मतलब एन की वैल्यू क्या दी है, सौ दी है। आपसे क्या पूछा है, हाइड्रोजन एटम पूछे हैं, तो बहुत आसान, हाइड्रोजन डबल होता है, टू एन होता है, तो टू इंटू हंड्रेड मतलब क्या हो जाएगा, two hundred will be the correct answer, that is option number A. Next पे आते हैं question number sixteen, the hydrocarbon which has alternate single and double bond. तो देखिए अल्टरनेट सिंगल और डबल बॉन्ड होते हैं और रिंग के फॉर्म में होता है, तो अभी बताया था, इसका स्ट्रक्चर बनाया था, इसको क्या कहते हैं, बेंजीन कहा जाता है, ठीक है, याद रखिएगा, this is called benzene. Next पे आते हैं, अगला सवाल देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है। सेवनटीन में कहा गया which of the following can not exhibit isomerism. अब देखिए किसमें आइसोमर्स नहीं होते हैं, तो आइसोमर्स होते क्या हैं पहले समझ लीजिए, जिनका केमिकल फॉर्मूला जो हो, ठीक है, या केमिकल फॉर्मूला या केमिकल स्ट्रक्चर जो हो वो अलग हो, लेकिन केमिकल फॉर्मूला क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए, लेकिन इनके स्ट्रक्चर जो होने चाहिए, ठीक है, स्ट्रक्चर जो होने चाहिए वो अलग होने चाहिए, डिफरेंट होने चाहिए। तो सेम कंपाउंड्स मतलब उनका केमिकल फॉर्मूला तो सेम है, ठीक है, लेकिन उनके स्ट्रक्चर्स डिफरेंट है, ऐसे कंपाउंड्स को कहा जाता है आइसोमेरिज्म, ठीक है। सी फोर एच टेन ब्यूटेन है, इसमें आइसोमेरिज्म होगा, इसको ब्यूटेन कहेंगे, आइसोमेरिज्म इसमें होगा। सी फाइव एच ट्वेल्व ये देखा जाए तो ये पेंटेन है, इसमें भी आइसोमेरिज्म होगा, ठीक है। सी थ्री एच एट क्या है, Carbon तीन है, इसका मतलब इसको कहेंगे प्रोपेन, ठीक है। प्रोपेन में आइसोमेरिज्म नहीं होता है, प्रोपेन में आइसोमेरिज्म नहीं होगा। सी सिक्स एच फोर्टीन इसको हेक्सेन कहेंगे, ठीक है, इसमें भी आइसोमेरिज्म होगा। तो किसमें नहीं हो रहा है, तो सी में आइसोमेरिज्म नहीं हो रहा है। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर एटीन में कहा गया था pencil leads are made of mainly. अब देखिए जो पेंसिल लेड है वो मेनली किसकी बनी होती है, तो बच्चे तुरंत लेड देखते हैं और आंसर लगाते हैं लेड, जो कि गलत है। इसका सही आंसर क्या है, ग्रेफाइट है, ठीक है। और ग्रेफाइट किसका फॉर्म होता है, तो एलोट्रोपिक फॉर्म होता है किसका, Carbon का, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है। नाइनटीन में कहा गया था number of isomers formed by hydrocarbon with molecular formula C five H twelve. अब देखिए सी फाइव एच ट्वेल्व के आपको बताने हैं कितने आइसोमर्स होते हैं।
ठीक है, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे आइसोमर्स पूछे गए हैं, तो आइसोमर सिंपल है, तीन आइसोमर्स होते हैं इसके। सी फाइव एच ट्वेल्व है क्या, तो ये पेंटेन है, ठीक है, पेंटेन है ये। तो पेंटेन में आप बनाना चाहें तो एक तो, अ, मतलब आप सिंपल बना सकते हैं, एक दो तीन चार, ये हो जाएगा पहला पेंटेन। दूसरे पेंटेन के लिए आप क्या करिए, एक कार्बन को कम कर दीजिए और दूसरे को आप यहाँ लगा दीजिए कार्बन को, दूसरा हो जाएगा। तीसरे के लिए आप एक दो को कम कर दीजिए कार्बन को लॉन्गेस्ट चेन में, और यहाँ पर आप दो कार्बन लगा दीजिए। ठीक है, तो नॉर्मल पेंटेन हो गया, आइसोपेंटेन हो गया, नियोपेंटेन हो गया। ये तीन आइसोमर्स होते हैं किसके, आ, किसके आइसोमर्स होते हैं ये, तो ये पेंटेन के आइसोमर्स होते हैं। लास्ट क्वेश्चन पे आते हैं, लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, आसान क्वेश्चन है। The number of carbon atom joined in spherical molecule. तो याद रखिएगा कि बकमिनिस्टर फुलरीन जो है उसका जो शेप होता है कैसा होता है, बॉल्स की तरह होता है, फुटबॉल या बकी बॉल्स की तरह होता है। ठीक है, फुटबॉल की तरह होता है या कहा जाए स्फेरिकल होता है। ठीक है, लेकिन देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन में कहा गया है कितने कार्बन एटम्स होते हैं जो स्फेरिकल मॉलिक्यूल में ज्वाइन होते हैं, तो ये होते हैं सिक्सटी कार्बन एटम्स। अभी हमने बताया था सिक्सटी होते हैं और इसका फॉर्मूला क्या होता है, सी सिक्सटी होता है। ठीक है, तो इस तरीके से आप लोग इस क्वेश्चंस को समझ सकते हैं, कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चाहे वो कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से हो और चाहे आपके बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से हो। तो ये क्वेश्चंस थे। इसके अलावा पूरी पूरी प्लेलिस्ट बनी है, आप लोग डिस्क्रिप्शन पे जाके देख सकते हैं MCQ की प्लेलिस्ट, MCQ की भी प्लेलिस्ट और कहीं ना कहीं जो एक्सप्लेनेशन है चैप्टर्स का उसकी भी प्लेलिस्ट लगा दी गई है, उसको आप लोग जाके देखिए और अपने जो भी तैयारी कर रहे हैं उसका अच्छे से रिविजन करिए। तो अभी के लिए फिलहाल नहीं, thank you very much, good bye, जय हिंद।